जो intermediate sent up exam होने वाला है उसके लिए उर्दू का question paper solve करने वाले हैं, जो आप सभी स्टूडेंट के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है दोस्तों, तो जितने भी स्टूडेंट का अगर उर्दू का sent up exam है तो आप सभी इस क्लास को भूल से भी मिस नहीं कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि जितने भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो सेम it is ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ठीक है, तो चलिए दोस्तों हम लोग जो है क्लास को शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट के। और क्लास शुरू करने से पहले जो भी स्टूडेंट अगर चैनल से नए जुड़ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कर लीजिएगा दोस्तों। और जो भी स्टूडेंट अगर वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों में शेयर नहीं किए तो शेयर जरूर कर दीजिएगा। ठीक है, और हाँ, जो भी स्टूडेंट को अगर पीडीएफ चाहिए ये इस क्लास का यानी क्वेश्चन का, तो आप सभी जो है टेलीग्राम चैनल ज्वाइन हो जाइएगा। आप सभी को टेलीग्राम चैनल में यानी ये क्वेश्चन आप सभी को प्रोवाइड कर दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो चलते हैं हम लोग फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखते हैं सबसे पहला क्वेश्चन आपका क्या पूछा गया है sent up exam में। देखते हैं दोस्तों, देखिए देखिए आपका सबसे पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया कि नज़ीर अहमद फरहतुल्लाह बेग के कौन थे। नज़ीर अहमद जो है वो फरहतुल्लाह बेग के कौन थे? क्या शागिर्द थे, वालिद थे, उस्ताद थे, चचा थे? तो आप सभी को याद रखना है नज़ीर अहमद फरहतुल्लाह बेग के उस्ताद थे और फरहतुल्लाह बेग नज़ीर अहमद के शागिर्द थे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दूसरा नंबर चलते हैं। दूसरा नंबर क्या है, नज़ीर अहमद की कहानी का ताल्लुक किस सिन्फ अदब से है? तो आप सभी को याद रखना है दोस्तों, दूसरा नंबर का जो राइट आंसर होगा ना वो नज़ीर अहमद की कहानी का ताल्लुक जो है वो खाका से है। ठीक है, और नज़ीर अहमद का ताल्लुक नाविल से है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका तीसरा नंबर, तीसरा नंबर क्या है दोस्तों कि फरहतुल्लाह बेग के मजमुआ मुजामिन फ़रहत के नाम से कितने जिल्दों में शाये हुआ है। देखिए फरहतुल्लाह बेग का जो मजमुआ है मुजामिन फ़रहत, वो जो है कितने जिल्दों में शाये हुआ है, तो वो सात जिल्दों में शाये हुआ है। Right answer option number B. Next question आपका चार नंबर, चार नंबर क्या पूछा गया है कि आग, हवा, पानी और मिट्टी में सबसे कमतर किसको समझा जाता है? तो वो मिट्टी को समझा जाता है दोस्तों। किसको कमतर समझा जाता है? तो मिट्टी को। Right answer option number C. Next question आपका फाइव नंबर, फाइव नंबर क्या है, मिर्जा फरहत यानी सॉरी मसवीर फितरत उर्दू के किस नसर निगार के बारे में इस्तेमाल किया जाता है। देखिए ये जो क्वेश्चन है कि मसव्विर फितरत के नाम से जो है किसे किस में इस्तेमाल किया जाता है, कौन से नसर निगार में इस्तेमाल किया जाता है, तो वो जो है ख्वाजा हसन निज़ामी के बारे में इस्तेमाल किया जाता है। Right answer option number A. Next question आपका सिक्स नंबर, ख्वाजा हसन निज़ामी की पैदाइश कब हुई है? तो ख्वाजा हसन निज़ामी की पैदाइश अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी को बस्ती हजरत निजामुद्दीन औलिया में हुई है। Right answer option number D. Next question आपका सेवन नंबर, सेवन नंबर क्या है कि सैयद सुलेमान नदवी का ताल्लुक किस शोबा से था? देखिए शोबा हम लोग स्टेट को बोलते हैं दोस्तों, राज्य को बोलते हैं। तो सैयद सुलेमान नदवी की पैदाइश आप सभी को पता होगा कि सैयद सुलेमान नदवी की पैदाइश बिहार के दसना नालंदा में पैदा पैदा हुए हैं। ठीक है, तो सैयद सुलेमान नदवी का ताल्लुक किस शोबा से होगा, कौन से स्टेट से? तो बिहार से होगा। Right answer option number C. Next question आपका एट नंबर कि सैयद सुलेमान नदवी किसके शागिर्द थे? देखिए दोस्तों सैयद सुलेमान नदवी जो है वो किसके स्टूडेंट थे, शागिर्द थे? तो वो शिबली नोमानी के थे। Right answer option number D. Next question आपका नाइन नंबर कि मजमून इंसाइया क्या है कि मुसन्निफ कौन है? देखिए इंसाइया क्या है, एक मजमून है, ठीक है, और उन वो जो है उनके जो है मुसन्निफ कौन है दोस्तों, तो उनके मुसन्निफ है वजीर आगा, जिनकी पैदाइश 1922 ईस्वी को यानी पाकिस्तान में पा, पाकिस्तान में हुई है। ठीक है दोस्तों, और वफात यानी 2010 ईस्वी में हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका टेन नंबर कि इंसाइया को दीगर इजाब से कौन सी चीज़ ममीज़ करती है? तो आप सभी को याद रखना है, इंसाइया को दीगर इजाब से जो ममीज़ करती है ना, वो गैर रस्मी तरीकाकार करती है। Right answer option number C. Next question आपका एलेवन नंबर, एलेवन नंबर क्या है दोस्तों, वजीर आगा की पैदाइश कब हुई है? तो वजीर आगा की पैदाइश आप सभी को इससे पहले बताया कि उन्नीस सौ बाईस ईस्वी को पाकिस्तान में हुई है और वफात दो हज़ार दस ईस्वी में हुई है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखते हैं बारह नंबर। बारह नंबर क्या है कि उर्दू शायरी का मिजाज के मुसन्निफ़ कौन है? तो उर्दू शायरी का जो मिजाज है उनके मुसन्निफ़ है वो है वजीर आगा। राइट आंसर बारह का हो जाएगा option number D. Next question तेरह नंबर कि हिजरत क्या है? तो हिजरत एक इंसाइया है। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं चौदह नंबर कि अहमद जमाल पाशा की वफात कब हुई है? तो हर स्टूडेंट को पता होगा कि अहमद जमाल पाशा की वफात उन्नीस सौ सतासी ईस्वी को हुई है। Right answer option number C. Next question देखते हैं पंद्रह नंबर। पंद्रह नंबर क्या है कि बागो बहार का ताल्लुक किस से, किस सिन्फ से है? तो बागो बहार का ताल्लुक दास्तान से है। Right answer option number C. Next question सोलह नंबर। सोलह नंबर क्या है कि किस सिन्फ में माफूकुल फितरी फितरी जो है अनासर की कार फरमाई होती है? तो वो किस पर होती है? तो किस सिन्फ में माफूकुल फितरी अनासर की कार फरमाई होती है? तो वो दास्तान में होती है। Right answer option number B. Next question सत्रह नंबर कि उर्दू की पहली अदबी दास्तान की निशानदेही कीजिए। तो उर्दू की पहली अदबी दास्तान जो है ना वो सब रस है। राइट आंसर क्या होगा? Option number B. Next question अठारह नंबर कि टोबा टेक सिंह का ताल्लुक किस सिन्फ से है? तो टोबा टेक सिंह का ताल्लुक जो है वो अफसाना से है। Right answer option number C. Next question उन्नीस नंबर। उन्नीस नंबर क्या है कि मुख्तसर अफसाने के दागबेल का सोहरा किसके सर पर है? तो मुख्तसर अफसाने के जो दागबेल का सोहरा है ना वो सज्जाद हैदर एल्दरम का है। Right answer option number C. Right answer उन्नीस का क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। हर एक क्वेश्चन याद कर लेना है दोस्तों, जितने भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे सेम इट इज ऐसे ही पूछे जाएंगे, ठीक है। तो इसीलिए भूलिएगा नहीं। आंसर की आप सभी को पीडीएफ से डाउनलोड, ये सॉरी टेलीग्राम से डाउनलोड कर लेना है पीडीएफ और आंसर की, ठीक है। ट्वेंटी नंबर देखिए, उर्दू में मुख्तसर अफसाने का की सिन्फ जो है कहाँ से आई? तो उर्दू में मुख्तसर अफसाने की जो सिन्फ आई तो वो कहाँ से? मगरिब से। Right answer option number D. Next question twenty one number, twenty one क्या है? ईवान गज़ल का ताल्लुक किस सिन्फ से है? तो ईवान गज़ल का ताल्लुक जो है वो दास्तान से है। Right answer option number A. Next question twenty two number, अफसाना प्रोमिस में कितने भाइयों का तज़किरा है? तो अफसाना प्रोमिस में चार भाइयों का जिक्र किया गया है। Right answer option number D. Next question आपका ट्वेंटी थ्री नंबर कि जर्नलिस्ट रूही रंजन जो है नज़ीर अहमद नहीं होगा यहाँ, यहाँ होगा अजीज अहमद, ठीक है दोस्तों। तो जर्नलिस्ट रूही रंजन जो है अजीज अहमद के कौन थे? तो वो पुराने दोस्त थे। Right answer option number B. Next question twenty four number कि इनमें से जो है किस अफसाना निगार को साहित्य अकादमी अवार्ड से नवाजा गया? तो इनमें से कौन से अफसाना निगार को साहित्य अकादमी अवार्ड से नवाजा गया है? तो सलाम बिन रज्जाक को जो है यानी नवाजा गया, और कब? तो उन्नीस सौ अट्ठानवे ईस्वी को नवाजा गया, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखते हैं ट्वेंटी फाइव नंबर, ट्वेंटी फाइव क्या है? इनमें से कौन सा अफसाना निगार जो है शामिल निसाब है? तो इनमें से कौन सा अफसाना निगार है जो शामिल निसाब है? तो वो शामिल यानी सलाम बिन रज्जाक है, ठीक है दोस्तों। ये सलाम बिन रज्जाक इब्राहिम सुक्का, ठीक है, जो अफसाना है उनके मुसन्निफ़ है सलाम बिन रज़ाक, यही जो है हमारे यानी निसाब में शामिल है। Right answer option number B. Next question twenty six number कि गब्बार खातिर जो है वो किसके मुसन किसका मजमुआ है? तो गब्बार खातिर जो है वो खतूत का मजमुआ है। Right answer option number C. Next question twenty seven number कि गब्बार खातिर में जो है कितने खतूत है? देखिए दोस्तों गब्बार खातिर में जो है वो कितने खतूत है? तो ट्वेंटी फोर खत यानी खतूत है, खतूत है यानी खत है। Right answer option number B. Next question twenty eight number, Maulana Azad का असल नाम क्या था? तो मौलाना आज़ाद का जो असल नाम था ना वो मोहिउद्दीन था। Right answer option number D. Next question आपका देखते हैं ट्वेंटी नाइन नंबर कि उर्दू की पहली खुदनविस्त का नाम बताएं। तो उर्दू की पहली खुदनविस्त ऑटोबायोग्राफी का जो नाम है ना वो काला पानी है। Right answer option number D. Next question देखते हैं थर्टी नंबर, थर्टी क्या है, मई यूनिवर्सिटी में किसकी खुदनविस्त है? देखिए दोस्तों मई यूनिवर्सिटी में एक खुदनविस्त है जिसके मुसन्निफ जो है एहसान दानिश है। Right answer option number D. Next question thirty one number, thirty one क्या है दोस्तों, जेल में कौन सा जुमला जो है दुरुस्त है? इनमें से जो है कौन सा जुमला जो है वो सही है? तो वो महमूद ने कहा है। Right answer option number B होगा जो यानी जुमला दुरुस्त है। Next question thirty two number कि हाकिम की जमा क्या होगी? तो हाकिम की जमा जो होती है ना वो हुक्काम होती है और हुक्म की जमा अहकाम होती है। ठीक है दोस्तों, तो हम लोग को हाकिम पूछा इसलिए ऑप्शन नंबर सी राइट होगा थर्टी टू का। Next question thirty three number कि माजी सकिया की एक मिसाल दीजिए। तो माजी सकिया देखिए उसमें शक होता है, ठीक है, तो माजी सकिया में क्या होगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी होगा कि वह आया होगा, इसमें शक हो रहा है, ठीक है, वह आया होगा, तो ये कौन सा किसका जो है मिसाल होगा? तो माजी सकिया की। Right answer option number C. Next question thirty four number, माजी बईद की एक मिसाल दीजिए। तो माजी बईद में क्या होता है दोस्तों, जिसमें था थे थी हो, तो क्या होगा ऑप्शन नंबर सी में है कि वह खाया था। तो देखिए माजी बईद में यानी बीते हुए बात का बात होती है, ठीक है, तो माजी बईद में क्या होगा, वह खाया था। Right answer option number C. Next question thirty five number, चार दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात क्या है? तो चार दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात जो है एक जरबुल मिसल है। Right answer option number D. Next question thirty six number, thirty thirty six क्या है दोस्तों कि दर्ज जेल में कौन सा लफ्ज मुअन्नस है? इनमें से कौन सा लफ्ज है जो मुअन्नस है? तो वो दरिया जो है मुअन्नस है। Right answer option number C. Next question देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है दोस्तों कि थर्टी सेवन नंबर क्या पूछा गया है, देख लीजिए यहाँ पर कि इसम के बदले में जो लफ्ज़ आए उसे क्या कहते हैं। इसम के बदले में जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है उसे हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, तो आप सभी को याद रखना है इसमें के बदले में जो हम यानी जो इस्तेमाल किया जाता है ना उसे हम लोग फाइल कहते हैं। Right answer option number B. Next question thirty eight number क्या है कि अपना उल्लू सीधा करने का मतलब हो, क्या होता है? तो अपना उल्लू सीधा करना एक मुहावरा है जिसका यानी मतलब होता है मतलब निकालना। अपना उल्लू सीधा करना मतलब मतलब निकालना। Right answer option number A. Next question thirty nine number कि स्कूल क्या है? तो स्कूल एक जगह का नाम है। तो आप सभी को बताए थे कि जिसमें भी जगह की बात आए तो वो इसमें ज़रफ़ होता है। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फोर्टी नंबर कि जहीन तालिब इल्म में जहीन क्या है? तो देखिए जहन तालिब इल्म में जो जहीन है तो वो क्या होगा दोस्तों? वो एक सिफत होगा और तालब इल्म जो है एक मौसूफ़ है, ठीक है। तो right answer option number B होगा। हर एक क्वेश्चन याद कर लीजिएगा दोस्तों। फोर्टी वन देखिए, वो एक खुशहाल शख्स है, इस जुमला में साबका क्या है? तो देखिए वह एक खुशहाल शख्स है, ठीक है। उसमें साबका क्या होगा? साबका मतलब पहला वाला वर्ड, तो क्या होगा? खुश। देखिए खुशहाल, तो खुशहाल में खुश और हाल है, तो साबका क्या होगा? खुश, और लायका होगा हाल, ठीक है। तो हम लोग को यहाँ सा, साबका पूछा है तो खुश right answer. Option number forty यानी sorry question number forty two क्या है कि नसीब की ज़िद क्या होगी? तो नसीब की ज़िद फराज होती है। Right answer option number C. Next question forty three number कि दर्ज जेल में इसमें मारफा कौन होते हैं, तो कौन है? तो इसमें मारफा में क्या होता है दोस्तों, यानी इसमें मारफा जिसमें किसी खास जगह, चीज़, वस्तु, यानी वस्तु के नाम को हम लोग क्या कहते हैं, यानी वे कोई भी खास जगह, ठीक है, कोई भी खास जो पैलेस होता है, जैसे कि मान के चलिए आपका जो है पटना हुआ, ठीक है, और ख़ास दिल्ली हुआ, उसके बाद आपका कोलकाता हुआ, ये सब आपका खास नाम हुआ, ठीक है, इसी को हम लोग इसम मारफा कहते हैं, ठीक है। और जैसे आपका इसम आम जो होता है, इसम आम में किसका जिक्र होता है, तो जैसे कि नदी, आदमी, पहाड़। देखिए नदी बहुत सारे नदी होते हैं, पहाड़ जो है बहुत सारे पहाड़ होते हैं, ठीक है, आदमी बहुत सारे पहाड़ होते हैं। तो ऑप्शन देखिए आपका क्या पूछा गया है, हिमालय, पहाड़, नदी, आदमी। तो इसमें से जो है इसमें मारफा कौन होगा, तो इसमें मारफा जो होगा ना वो हिमालय होगा। हिमालय एक खास नाम है दोस्तों, ठीक है, हिमालय एक पर्वत है, ठीक है, पहाड़ है, एक खास नाम है। लेकिन जो ये पहाड़ है, पहाड़ जो है बहुत सारे पहाड़ होते हैं, ठीक है, और नदी जो होते हैं बहुत सारे नदी होते हैं, जैसे गंगा, सिंधु, उसके बाद महान महानदी, महानंदा, उसके बाद बहुत सारे होते हैं। और उसके बाद आदमी, आदमियों में क्या होते हैं, बहुत सारे नाम होते हैं जो इस आम में आते हैं, ठीक है दोस्तों। और उनके अगर खास नाम दे देते हैं तो वो इस आम, इसमें मारफा में आता, ठीक है। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 44 नंबर देखते हैं कि दर्ज जेल में से माजी बईद की निशानदेही कीजिए। तो माजी बईद में आप सभी को इससे पहले बताया कि वह गया था। राइट आंसर क्या होगा, option number C. Next question 45 number कि मिजाज की जिद क्या होगी, तो मिजाज की जो जिद होती है वह हकीकत होती है। Right answer option number C. Next question 46 number कि दर्ज जेल में इसमें फाइल कौन है, तो इनमें से इसमें फाइल जो है ना वो कातिल है, ठीक है दोस्तों। काम करने वाले को क्या बोलते हैं, फाइल बोलते हैं। तो यहाँ पर जो है कत्ल करने वाले को कातिल कहते हैं, तो यहाँ पर कत्ल किया गया है, ठीक है, तो इसीलिए राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फोर्टी सेवन नंबर कि मानी के एतबार से इसमें की कितने किस्में हैं, तो दो किस्में हैं। Right answer option number A. Next question forty eight number, Ghalib जो है अलम की कौन सी किस्म है, तो गालिब जो है एक तखल्लुस है, तो राइट आंसर क्या होगा, option number C. Next question देखते हैं फोर्टी नाइन नंबर कि अंजुम के मानी क्या होता है, तो अंजुम के मानी जो होता है ना वो सितारा होता है। Right answer option number A. Next question पचास नंबर क्या है कि दर्ज जेल में से नाविल कौन है, तो इनमें से जो नाविल है ना वो तोबतुन नसू है। Right answer option number B. Next question इक्यावन नंबर कि जुल्मत की जिद क्या होती है, तो जुल्मत की जो जिद होती है ना वो अंधेरा होती है। राइट आंसर क्या होगा, option number B. Next question देखते हैं फिफ्टी टू नंबर कि एक पंथ दो काज कहावत का मतलब है। देखिए दोस्तों, एक पंथ दो काज एक कहावत है, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। और इनका जो मतलब होता है वो मतलब होता है एक काम के साथ दो दो काम होना, यानी कई काम होना, उसी को एक पंथ दो काज कहते हैं। Right answer option number D. Next question fifty three number क्या है दोस्तों कि फसाना अजायब किसकी दास्तान है? तो फसाना अजायब जो है वो रजब अली बेग सरवर की है। Right answer option number B. Next question fifty four number, Eugenio Montale किस जुबान के शायर है? तो योजिनो मोन्ताले इतालवी जुबान के शायर है। राइट आंसर के राइट आंसर क्या होगा? Option number D. Next question fifty five number कि जिलानी बानो का ताल्लुक किस शहर से है? तो जिलानी बानो का ताल्लुक जो है ना वो किस शहर से है दोस्तों? तो आप सभी को याद रखना अहमदाबाद से। Right answer option number A होगा। सॉरी, जिलानी बानो का ताल्लुक पूछा है ना, तो जिलानी बानो का ताल्लुक हैदराबाद से है। Right answer option number B. Next question fifty six number कि इस पर भी दुश्मनों का कहीं डैश पर गया, तो ये क्वेश्चन आप सभी को बताए थे कि इस पर भी दुश्मनों का कहीं साया पर गया। राइट आंसर क्या होगा? Option number A. Next question fifty seven number, बाज पुराने लफ्ज़ों की नई तहकीक किसका मजमून है? तो बाज पुराने लफ्ज़ों की नई तहकीक जो है वो मजमून जो है ना वो किसका है दोस्तों? तो वो सैयद सुलेमान नदवी का है। Right answer option number C. Next question fifty eight number कि किस शायर का ताल्लुक सूबाए बिहार से है? तो सूबाए बिहार से किस यानी किस शायर का है दोस्तों? तो आप सभी को पता होगा, तो वो है अता का कवि। अता का कवि का ताल्लुक बिहार से है। Right answer option number B. Next question देखते हैं फिफ्टी नाइन नंबर कि दर्ज जेल में से कौन सा कौन सी नज्म अकबर इलाहाबादी की है? तो अकबर इलाहाबादी की बर्क कलीसा है। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी होगा। मेरा सफ़र अली सरदार जाफरी, गुफ्तगू अली सरदार जाफरी, मुतसायर जफ़र कमाली, ठीक है। लेकिन जो बर्क कलीसा है वो नज़म, वो जो है वो नज़म है और अकबर इलाहाबादी का लिखा हुआ है। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सिक्सटी नंबर, साठ नंबर कि तजही के रोज़गार क्या है? तो तजही के रोज़गार जो है एक कसीदा है। Right answer option number B. Next question इकसठ नंबर, सिक्सटी वन नंबर क्या है दोस्तों कि ताज़ा हवा में हवा क्या है? तो ताज़ा हवा में जो हवा है ना दोस्तों, तो वो एक यानी हवा एक मौसूफ हुआ और ताज़ा जो है वो एक सिफत होगा, ठीक है। अगर ताज़ा के बारे में पूछ देता कि ताज़ा हवा में हवा क्या है, तो वो एक मौसूफ है, ठीक है, और ताज़ा क्या है वो एक गुण बताता है, तो इसीलिए सिफत होता। तो हम लोग को यहाँ हवा के बारे में पूछा, right answer option number A. Next question sixty two number, sixty two क्या है कि मैं मेरा एक जो है यानी मेरा एक गज़ल गो शायर है, इसमें लाहिका क्या होगा? देखिए दोस्तों, मेरा एक यानी मी सॉरी मीर एक गज़ल गो शायर है, यहाँ पर सॉरी सॉरी यहाँ मीर है, मीर एक गज़ल गो शायर है, तो गज़ल गो में जो है लाहिका क्या होगा? तो देखिए गज़ल गो ये दो वर्ड है, तो लाहिका में क्या होता है? लास्ट वाला वर्ड और साबका में पहला वाला वर्ड, तो लाहिका क्या होगा दोस्तों? गो होगा।
अगर साहब का पूछ देता तो गज़ल होता, ठीक है। तो लाहिका पूछा है, right answer option number C होगा। Next question sixty three number कि फरार किसका जो है अफसाना है, तो फरार के मुसन्निफ कौन है दोस्तों? मोहम्मद मोहसिन है और ये क्वेश्चन टेंथ का है। Next question sixty four number, Bhimrao Ambedkar कब पैदा हुए? तो भीमराव अंबेडकर अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में पैदा हुए हैं। Right answer option number A. Next question आपका देखते हैं सिक्सटी फाइव नंबर, खेती किसकी नज्म है? खेती जो नज्म है वो किसकी है? तो खेती के मुसन्निफ जो है वो अमीक हनफी है। Right answer option number C. Next question देखते हैं सिक्सटी सिक्स नंबर, बर्क कलीसा क्या है? तो बर्क कलीसा एक जरीफाना नज्म है। Right answer option number D होगा और इनके मुसन्निफ यानी अकबर इलाहाबादी है। Next question sixty seven number कि गमे अरसद किसका लिखा हुआ कताए तारीख है? तो गमे अरसद के मुसन्निफ जो है अता का कवि है, ठीक है दोस्तों। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए होगा। Next question sixty eight number, आवारा किस शायर की तख्लीक है? तो आवारा जो है वो मिजाज की तख्लीक है। Right answer option number C. Next question देखते हैं, फसाना अजायब क्या है? तो फसाना अजायब जो है वो क्या है दोस्तों? तो वो एक दास्तान है। Right answer option number A. Next question seventy number, इनमें से कौन सा लफ्ज़ जो है मुज़क्कर है? देखिए ऑप्शन नफरत, मोहब्बत, पहाड़, उल्फत। तो राइट आंसर जो होगा इनमें से कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है वो होगा आपका पहाड़। राइट आंसर क्या होगा? Option number C. Next question देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका सेवेंटी वन नंबर क्या है दोस्तों? अवध हिंदी किसका खतूत का मजमुआ है? तो वो अवध हिंदी जो है वो गालिब का खतूत का मजमुआ है। Right answer option number B. Next question seventy two number क्या है दोस्तों कि इनमें नज़म निगार की हैसियत से किस शायर को तस्लीम किया गया है? तो नज़म निगार की हैसियत से नज़ीर अकबर इलाहाबादी को यानी तस्लीम किया गया है। Right answer option number A. Next question seventy three number क्या पूछा गया कि जदीद उर्दू नज़्म की रिवायतों में सबसे पहली नज़्म किसको तस्लीम किया गया है? तो सबसे पहली नज़्म जो किसको किया गया है दोस्तों? तो वह सब कद्र को किया गया है। Right answer option number C. Next question देखते हैं, अली सरदार जाफरी की वफात कब हुई है? तो अली सरदार जाफरी की वफात 2000 ईस्वी को हुई है। राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर सी, 2000 ईस्वी को अली सरदार जाफरी की वफात हुई है। Next question seventy five number क्या है दोस्तों कि दर्ज जेल में कौन सी लफ्ज़ सॉरी कौन सी नज़्म जो है अमीक हनफी की है? तो यहाँ पर पूछा गया कौन सी नज़्म जो है अमीक हनफी की है। देखिए मुतसायर जो है ज़फ़र कमाली की है, मेरा सफ़र अली सरदार जाफरी की, गुफ्तगू अली सरदार जाफरी की। जो खेती है, खेती अमीक हनफी का लिखा हुआ नज़्म है। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं seventy six number, seventy six क्या है कि अकबर इलाहाबादी को खान बहादुर की खिताब से कब नवाजा गया? तो अकबर इलाहाबादी को खान बहादुर के खिताब से जो नवाजा गया है अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी को नवाजा गया है। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी होगा सेवेंटी सिक्स का। सेवेंटी सेवन चलते हैं, देखते हैं सेवेंटी सेवन क्या है कि नज़म बर्क कलीसा में शायर ने गुलशन फिर गुलशन फितरत की बाहर किसको कहा गया कहा है? देखिए दोस्तों नज़म बर्क कलीसा में जो शायर ने गुलशन फितरत जो कहा गया है, गुलशन फितरत की बाहर जो कहा है तो वो किसे कहा गया है? तो वो मिस को कहा है। Right answer option number A. Next question seventy eight number, मुतसायर किसको अपना सरदार मानता है? तो मुतसायर जो है आप अपने यानी किसको सरदार मानता है अपना? तो वो जो दीवान दे दे उसी को क्या मानते हैं? अपना सरदार मानते हैं। Right answer option number B. Next question देखते हैं सेवेंटी नाइन नंबर, मुतशायर जो है किस काम से कभी नहीं थकते हैं? तो आप सभी को याद रखना है मुतशायर जो है वो जी हुजूरी से कभी नहीं थकते हैं। Right answer option number C. Next question अस्सी नंबर क्या है कि नज़म हम नहीं जानते का उर्दू तर्जुमा जो है किसने किया है? तो नज़म हम नहीं जानते का उर्दू तर्जुमा जाहिदा जहदी ने किया है। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखते हैं एट्टी वन नंबर, एट्टी वन क्या है कि यूजीनियो मोंताले को नोबल इनाम से कब नवाजा गया? तो यूजीनियो मोंताले को नोबल इनाम से जो नवाजा गया है उन्नीस सौ सतहत्तर ईस्वी को न, से नवाजा गया है। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका एट्टी टू नंबर, मिर्जा नौसा किसे कहा जाता है? देखिए दोस्तों मिर्जा नौसा के नाम से जो जाना जाता है वो कौन जाना जाता है? तो मिर्जा गालिब जाना जाता है। Right answer option number D. Next question eighty three number, इनमें से किस शायर का ताल्लुक फिल्मी गीत से नहीं है? तो फिल्मी गीत से कौन से शायर का ताल्लुक नहीं है दोस्तों? तो शकील बदायूनी का नहीं है। राइट आंसर क्या होगा? Option number C. Next question eighty four number, जब किसी गज़ल गज़ल में एक से ज़्यादा मतला हो तो उसे क्या कहते हैं? देखिए जब कोई भी गज़ल में एक से ज़्यादा मतला हो तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? हुस्न मतला कहते हैं। Right answer option number A. Next question eighty five number, eighty five number क्या है दोस्तों? यार अब ज़माना मुझको मिटाता है किस लिए, ये मिसरा जो है किसका है? तो देखिए दोस्तों यार अब ज़माना मिटा ज़माना मुझको मिटाता है किस लिए, ये मिसरा जो है किस शायर का है? तो आप सभी को याद रखना ये जो मिसरा है ना वो मिर्ज़ा गालिब का है। Right answer option number D, sorry B. Next question eighty six number, किस शायर को गालिब सुकून कहा जाता है? तो गालिब सुकून जो कहा जाता है वो यगाना चंगेजी को कहा जाता है। Right answer option number C. Next question eighty seven number, दर्ज जेल में खलील खलीलुर रहमान आज़मी की तसनीफ़ है। तो देखिए दोस्तों यानी इनमें से जो है खलीलुर रहमान आज़मी की तसनीफ़ जो है कौन है? तो वो उर्दू में तरक्की पसंद अदबी तहरीक है। Right answer option number D. Next question eighty eight number, इनमें से किस शायर को किस शायर का ताल्लुक जो है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से है? तो कौन से शायर का ताल्लुक जो है यानी अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से है दोस्तों? तो आप सभी को पता होगा कि वो जो है यगाना चंगेजी का। Right answer option number D. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 89 नंबर, 89 क्या है कि इनमें जो है खलीलुर रहमान आज़मी का मजमुआ कौन सा है? तो इनमें से खलीलुर रहमान आज़मी का जो है मजमुआ है ना वो नया अहदनामा है। Right answer option number D. Next question 90 number, 90 number क्या है कि मरसिया की तहमीद को क्या कहते हैं? तो मरसिया की तहमीद को चेहरा कहते हैं। Right answer option number D. Next question देखते हैं 91 नंबर, 91 क्या है दोस्तों कि कसीदा, देखिए कसीदा निगारी का निकास अव्वल जो है किसे कहा जाता है? तो कसीदा निगारी का जो है निकास अव्वल जो कहा जाता है वो सौदा को कहा जाता है। Right answer option number A. Next question देखते हैं 92 नंबर, 92 क्या है कि जुल्फ़ तेरी है मौज जमुना की, जमुना की, इस मिसरा का शायर कौन है? तो देखिए दोस्तों, जुल्फ़ तेरी है मौज जमुना की, तो वो उनके जो इस मिसरे का जो शायर है ना वो वली दक्कनी है। Right answer option number B. Next question 93 number, 90 मद्दा का ताल्लुक जो है किस शायरी से है? तो मद्दा का ताल्लुक जो है कसीदा से है, और मद्दा का मानी जो होता है वो तारीफ़ होता है। ठीक है दोस्तों, right answer option number C. Next question 94 number कि दर्ज जेल में से शेख गुलाम अली रासिक किसके शागिर्द थे? तो इनमें से जो है यानी यहाँ पर क्या पूछा गया है कि दर्ज जेल में से शेख गुलाम अली रासिक जो है वो किसके शागिर्द थे? तो वो मीर अनीस के थे। Right answer option number B. Next question देखते हैं 95 नंबर, चार मिसरों पर मुश्तमिल सिन्फ को कहते हैं। ये क्वेश्चन आपका कुछ दिन पहले ही कराए थे कि चार मिसरों पर मुश्तमिल सिन्फ को हम लोग क्या कहते हैं? रुबाई कहते हैं। और मुसद्दस छः मिसरों, छः यानी छः मिसरों पर जो है मुश्तमिल सिन्फ को मुसद्दस कहते हैं। कसीदा यानी जिनकी जिसमें जो है किसी की तारीफ या किसी की बुराई बयान की जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन 96 नंबर क्या है दोस्तों, उर्दू की माँ किसे कहा जाता है? तो उर्दू की माँ जो कहा जाता है वो हिंदी को कहा जाता है। Right answer option number B. Next question 97 number, 97 क्या है दोस्तों, इनमें से किस रिसाले का ताल्लुक मौलाना आज़ाद से नहीं था, नहीं था? तो आप सभी को ये भी क्वेश्चन बताए थे कि अलबलाग, अल हिलाल और लिसानुसिद्क ये जो है आपका यानी मौलाना आज़ाद का ताल्लुक है इससे, यानी इस रिसाले से, लेकिन हमदर्द जो है ये मौलाना आज़ाद का ताल्लुक इसमें नहीं है। तो right answer option number B. Next question 98 number कि सवान निगारी की वह शक्ल जिसमें लिखने वाला खुद जो खुद अपने हालात बयान करता है कहलाता है। तो आप सभी को इससे पहले बताएं कि ऑटोबायोग्राफी का मतलब यानी खुद नविस्त का मतलब वही होता है कि अपने खुद के बारे में अपने हालात को बयान करता है, तो उसी को हम लोग खुद नविस्त कहते हैं। राइट आंसर क्या होगा अट्ठानवे का? Right answer option number A. 99 का देखिए, निन्यानवे का कि दर्ज जेल में से मिजाज के मजमुआ कलाम का नाम बताएं। तो इनमें से जो है मिजाज के मजमुआ कलाम कौन सा है दोस्तों? तो संग पैराहन है। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हंड्रेड नंबर देखिए दोस्तों, हंड्रेड नंबर क्या है कि किस शायर को शुमाल और जुनूब के दरमियान जो है एक पल तसव्वुर किया जाता है? तो कौन से शायर है जिसको शुमाल और जुनूब के दरमियान एक पल तसव्वुर किया जाता है? तो वो वली दक्कनी को। Right answer option number B. ठीक है दोस्तों, तो चलिए हम लोग का जो है sentup exam में जितना क्वेश्चन हंड्रेड क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव पूछा जाता है तो उसको आज हम लोग अच्छी तरीके से सॉल्व कर लिया है। ठीक है दोस्तों, तो जो भी स्टूडेंट exam देना चाहते हैं तो आप लोग जो है इसको अच्छे से याद कर लीजिएगा और exam, exam में जा कर के अच्छे से लिख कर आइएगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए हम लोग जो है क्लास को यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में। जो भी स्टूडेंट को अगर वीडियो अच्छा लगा है, क्लास अच्छा लगा है, तो वीडियो को लाइक करके अपने अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, take care, best of luck for your exam.